गुद्वार्णिंग एरुबन वेलिकम टू माय फॉंदेशन क्लासेज तो अभी चरद आपका दक्रेंटरफेस तो और आज देट है 9th May 2019 तो चलिए 9 माई 2019 के जो भी करेंटरफेस बनते हैं उससली को हम लोग कवर करेंगे तो आजके आपका पहला कुछल्य ने है किस उच्षण न्यालय ने जीरो प्यंडेंसी नमा की पाल इंदेश्स ँच्व closure क LAUR Max अगला कुछ से ने निमलिकित में से किस देश में G7 सिखर सम्मेरन कहां आइज Byz किया जाएगा भारत को उस्ट्रेलिया, चीली और दक्सिन अफरिका के साथ G7 देशों के सिखर सम्मेरन के लिए अधिकारिक रूप से आमंतित किया गया है एस सम्मेलन का प्राइजन 24-25 अगर्स 2019 के दरौन Frans के बियारीड्स में क्या जाएगा यो जगह आप या लखना फ्राइजन क्या जाएगा 24-25 अगर्स 2019 में अगला कुछ नेक हाली में किस बाते राजनेता ने अमेर्की राश्पती डोनाल्ड ट्रम्प को पचारते हुए विसमें दूसरे सबसे अधिक ट्वीटर फॉलोवर वरने का रिकॉर्ड कायम किया है तो कौन से वो भात्या राज नेता है तो वो है नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी सिर्फ ट्वीटर पे नहीं जो भी ट्वीटर, फिस्बूक, इंस्टेगराम है अगर सब में हम लोग देखें तो सबसे अधिक जो फॉलोवर है सबसे अधिक वो है एक नमर पे बराक अबामा ठीक है बर्याक वाबा के follower सबसे अधिक है और दूसरे नमर पे Donald Trump को पीछे छोड़ते वे Modi पहुँच गए ठीक है और तिसरे नमर पे कौन है तिसरे नमर पे है Donald Trump और चौते नमर पे हिलेरी क्लिंटन अमेरिका की है हिलेरी क्लिंटन और पांचवे नमर पे है राहूल गांधी तो राहूल गांधी भी इस रेस में टॉप 5 में सामिल है तो आपको याद रखना है दूसरे नमर पे पहुँच गए है नरेंद्र मोदी अगला कुसे ने परधान मंती नरेंद्र मोदी ने फानी अपरवावित ओडिशा को कितने रुपे की अतिरिक्त सहतारासी दिये जाने की घोस्ना किया है तो कितने रुपे की वो है 1000 करूर रुपे की तो फैनी चक्रवाद से भी बहुती भारी तवाही मचाया गया है कहां पे ओडिशा में तो इसलिए परदामाशी नरेंद्र मोदी ने अतिरिक्त सहतारासी 1000 करूर रुपे देने का फैसला किया है ओडिशा सरकार को अगला कुशन है कि अमेरिका ने हाली में किस देश के साथ चलरी विपारवारता की धीमी प्रगती से हतास होकर इसी सब्ता से 200 अरब डॉलर की वस्तों पर आयात सुल्क बढ़ाने का विचार किया है तो वो है चीन अभी आपको पता होगा अमेरिका और चीन के वीच में जुए पारवारता चल रहा है उसका जो प्रोसेस वो स्लो हो गया है चीन के तरब से इसको लेकर अमेरिकारी ये फैसला लिया है कि जो 200 अरब डॉलर की वस्तों को आयात क्या जाता है उस पर उसने आयात सुल्क बढ़ा दिया है अगला कुशन है सुप्रीम कोट ने 7 मई 2019 को वी वी पैट पर कितने विपक्षी दलों की याचिका खारिज कर दी तो ये है 21 विपक्षी दलों की याचिका को तो 21 विपक्षी दलों ने एक याचिका दायर क्या था सुप्रीम कोट में कि जो नमबर्स हैं वी वी पैट में वेरिफिकेशन के वो रने चाहिए 50% कम से कम स्वरी 50% या नहीं तो कम से कम 25% उन्होंने महाना तक 25% से 50% के बीच में ये नमबरों वेरिफिकेशन होना चाहिए लेगिन सुप्रीम कोट ने इस याचिका को खारीज कर दिया अगला कुछ नहीं कि 208 दिवस 2019 का थीम क्या था 208 दिवस 2019 तो 208 दिवस 2019 कब मनाया गया तो ये मनाया गया ये हम लोग हर एक वर्स मनाते है 208 दिवस प्रतियक वर्स मनाया जाता है मई महिने के पहले मंगलवार को किस कब मनाया जाता है मई महिना जो अभी चल रहा है मही महिना के पहले मंगलवार को विस वस्तमा दिवस मना जाता है और 2019 में इसका थीम क्या रहा है इसका थीम था Stop for Asthma क्या था Stop for Asthma ये था इस वर का थीम अगला कुशन है कि भारत्या डेरी ब्रांड अमूल ने 30 मही से इंग्लेंड और वेल्स में खेले जाने वाले कि कहां पर हो रहा है 2019 का जो वर्ल्ड कप और वेल्स में खेला जाना है और आपको ये बताना है कि जो इसने किस टीम के साथ टाय अप किया है किसके साथ आफगानिस्तान क्रिकेट टीम के साथ ये है अमूल जो भारते डेरी ब्रांड है वो उसका स्पॉंसर होगा अगला कुछ है कि विस फुटवॉल की नियामक संस्ता फीफा ने दुनिया भर में महिला फुटवॉल को बढ़ावा देने के लिए कितने नए पुरुसकार स्रेणियों की गोशना की है तो कितने नए पुरुसकार स्रेणियों की गोशना की है यह दो तो विस फुटवॉल की नियामक संस्ता जो फीफा है उसने दुनिया भर में महिला फुटवॉल को बढ़ावा देने के लिए दो नए पुरुसकार स्रेणियों की गोशना की है दो नही पुरुसकार स्रेडियों में वर्ष की सर्वस्रेष्ट महिला गोल कीपर और वर्ष की सर्वस्रेष्ट महिला टीम को सामिल किया जाना है सर्वस्रेष्ट पाला पोजेशन पर क्या हुआ वर्ल्ड की सर्वस्रेश्ट महिला गोल की पर और दूसरा वर्ल्ज की सर्वस्रेश्ट महिला टीम इस दो फुरुसकार को सामिल किया गया है ठीक है अगला कुछ दे कि बालू खनन और गंगा को पानी पहुचाने वाली परमुख नदियों पर अगामी बांधाओं के विरोध में एक सो चरौनवे दिन के उपवास को किषने तोड़ा तो अभी आपको पता होगा कि 194 दिन से उपवास चल रहा था किसी एक सक्स का किसी के लिए तो बालू खनन और गंगा को पानी पहुचाने वाली परमुख नदियों पर अगामी बांधाओं के विरोध में तो वो कौन से सक्स हैं जिनका अभी जिसने अभी अपना अंसन तो ठाखा था ठीक है और यह बहुत ज्यादा एजेट नहीं है इनका एज मात्र 27 वर्स है ठीक है तो 27 वर्स के स्वामी आत्म बोधानंद ने गंगा को भरने वाली परमुख नदियों पर रेत खनान और अगामी बांधाओं के विरोध में अपना 144 दिन का उफवास तोड़ द ुकर क्या करके सतर में वानВыटजीक पुनां आपूर्ति मीशन को अंतराश्तियां अंत्रिक्ष्सय inadequ में लौंज किया अभी कल में ने आपको ये बता है था कि किसने ये कारगो जो आप देख रहे हो वानी जी पुना आपूर्ती मीशन तो मैंने बताया था कि कार्गो सिप स्पेस में भेजने वाला जो पाला आपका प्राइवेट फर्म है वो कौन सा है वो है स्पेस एक्स आपको यह बता रहा है कि ड्रैगन इसके स्पेस क्राफ्ट के साथ किस रोकेट को इसने यह भेजा तो यह फालकन 9 रोकेट कौन सा होजाएगा फालकन 9 रोकेट को इपयोग से इन्होंने सत्तर में वानिजीक पुनापुर्ती मीशन को अंतरास्टिय अंत्रिक्सी स्टेशन में लॉंज किया ठीक है और कहां से किया यह किया फ्लोरिडा के केव केनवेरल एर फोर्स स्टेशन से ठीक है अगला कुछ ने गेम चेंजर निमलिखित क्रिकेटरों में से किसकी आत्मकता है यह मैंने आपको बताया हुआ है गेम चेंजर किसके आत्मकता है यह साहीद अफ्रीदी की पाकिस्तान के पुरु कप्तान और इस्टार और अलांडर है साइद अफृदी तो उनकी आदमकता है गेम चेंजर ठीक है और इस पुस्तक के लेकक कोई है तो इस पुस्तक के लेकक है पत्रकार वजाहत एस खान ठीक है इसमें अफृदी ने भी अपना कुछ योगदान दिय है तो इसके लेकक अफृदी और पत्रकार वजाहत एस खान वजाहत आप इसका नाम याद रखो वजाहत एस खान ठीक है वजाहत एस खान और खुद अफृदी इन दोरों ने मिलकर इसको पूरा किया है ठीक है अगला कुस्तने कि माई 2019 में पेपदार्थों के डिब्बों के निमलिकित अंतराष्ट्या निर्माताओं में से किसके साथ हिंडाल को इंडिस्ट्रीज ने करार किया है हिंडाल को इंडिस्ट्रीज ने किसके साथ करार किया है किसके साथ करार किया है देखो यहाँ पे आपको तीन कंपनी दीख रहा है अमेरिका अस्तित बॉल वेवर पैकेजिंग 1945 लियुक्र बर्ला पक और केंट इंडिया इस मेंसे हिंडाल को इंडेस्टरी को किसे साथ करार हुआ है किसी के लिए तो लिन्व के लिए जो भी आप पड़ार्थ यूस करते हो ठीक है उसके लिए जो डबा यूस कहते है उसके लिए तो इसमें दो कंपणिया सामील यह है Amia और Canpac India कौन दो कंपणी है Amia और Canpac India इसके साथ यह ताइ अप हुआ है किसका वो हो है हिंडाल को इंडेस्ट्रीज का ठीक है यह यह बहुत ही बड़ी एक एलुमिनियम निर्वाता कंपनी है हिंडालको आपने अगर कभी भी मार्केट में आपको थोड़ा सा एडिया होगा तो आपको पता होगा हिंडालको का एलुमिनियम आता है ठीक है तो एलुमिनियम निर्वाता कंपनी है हिंडालको पेपदारत के डिब यूए सदारित बॉल वेवरेज पैकेजिंग अमया और केंपेक इंडिया के साथ करार किया है ठीक है अगला कुछ नहीं कि भारत में 300 करोड का आंकडा पार्क करने वाली पहली हॉलिवूड फिल्म कौन सी है तो भारत में आप ध्यान देना यहां पे भा पहला जो हॉलिवूड फिल्म है वो कौन सा है तो अभी जो भी यंगस्टर्स हैं उनमें यह चाया हुआ यह मोवी वह है एवेंजर्स एंडगेम ठीक है एवेंजर्स एंडगेम यह ऐसी कंपनी है जिसने भारत में 300 करोड का सीमा पार किया है तो यह पहली हॉलिवूड अपनी बनी है जिसने भारत में यह किर्दमान हासिल किया है अगला को सेना की चौती सिक्रेट स्कॉर्पियां स्कॉर्पियां की पंडूबियों की परियुजना 75 को मजगों डॉक लिमिटेड के कानो जी अंग्रे वेट वेसीन में लॉंच किया गया है इसे डैस नाम दिया गया है क्या नाम दिया गया है इसे नाम दिया गया है वेला तो आपसे डैसर बनता है वेला को कहां से लॉंच किया गया है वेला क्या है तो वेला है एक सिक्रेट स्कॉर्पियां स्रेनी की पंडूबी जिसको प्रोजेक्ट 75 के तर्थ बनाया गया है और इसको कहां से लॉं अगला कुशन है कि मनिपूर के वर्तमान मुखमंतरी कौन है तो जो कल मैंने तीन कुशन पूछा था चलिए अब देखते हैं उसका सही आंसर तो मनिपूर के वर्तमान मुखमंतरी कौन है तो कौन है मनिपूर के वर्तमान मुखमंतरी यह है विरेन सिंग इनका पुरा नाम है नजमा हेबतुला क्या नाम है मनिपूर के गवर्णर का नजमा हेबतुला क्या नाम है नजमा हेबतुला ठीक है नजमा हेबतुला ये है मनिपूर के गवर्णर और मनिपूर में अगर राजसवा लोगसवा सीट का बात करें मनिपूर में राजसवा के सीट कितना है तो मनिप है मनिपूर का लोकसवा रास्वा का सीट और मनिपूर बनके इस्टेट रूट का दरजा मनिपूर को कब मिला तो मनिपूर को स्टेट रूट का दरजा मिला है 1972 में कब मिला है 1972 21 जनवरी 1972, 21 जनवरी 1972 को इसको state route का दरजा प्राप्त हुआ है, और मनीपूर का capital का है, मनीपूर का capital है इमफाल, ठीक है अगला कुछ है कि मेघाले के वर्थमान मुखमंत्री कोन है, मेघाले के वर्थमान मुखमंत्री कोन है, यह है कॉर्णाट संग्मा, क्या है नाम इनका, कॉर्णाट संग्मा, जो NPP party के है, NPP party, National People's Party, ठीक है, National People's Party of India, यह NPP party है, और इसकी के है कॉर्णाट संग्मा, जो भी मेघाले के मुखमंत्री है, NPP का गठन का हुआ, यह 2012 में हुआ है, और PA संग्मा के दोरा इसका गठन क्या गया है, ठीक है मेघाले के राजपाल अभी कौन है मेघाले के राजपाल है, तथागत रोय, क्या नाम है इनका, तथागत ठीक है, तथागत रोय, तथागत रोय इनका नाम में, जो मेघाले के राजपाल है, और मेगाले अस्टित में कब आया मेगाले अस्टित में आया 21 जैन्वरी 1972 21 जैन्वरी 1972 को अभी आपने देखा मनिपूर भी 21 जैन्वरी 1972 को अस्टित में आया था और मेगाले भी 21 जैन्वरी 1972 को अस्टित में आया और इसका कैपिटल का है इसका कैपिटल है सिलोंग ठीक है का है कैपिटल सिलोंग और लोगसवा राजसवा का सीट का अगर बात करें तो लोगसवा में मेगाले से कितना सीट है मेगाले से दो सीट और राजसवा में मेगाले से कितना सीट है यह है एक सीट तो मनिपूर में भी आपने देखा था लोग सबा में दो सीट और राश सबा में एक सीट है ठीक है चलिए बढ़ते हैं आगे अगला कुछ नहीं है कि मिजोरम के वर्थमान मुखमंत्री कौन है यह है जोराम थंगा क्या नाम है इनका जोराम थंगा तो मिजोराम जोराम यहां से थोड़ा सा आप लिंक रखके क्योंकि मिजोरमINS जोराम लास्ट में आया और जोराम थंगा से इसका Saat होता है जोराम से तो आपका याद रखने में आपको असली कौन है जोराम थंगा और यह किस पार्टी से मनF मैस ign". मीजन नेसनल फ्रोंट यह एक रिजनल पार्टी है जोराम का तो उसी पार्टी के अभी गवर्णर कौन है तो मिजोरम के गवर्णर अभी है जगदीज मुखी कौन है जगदीज मुखी जगदीज मुखी और कहा के गवर्णर है मैंने आपको बताया हुआ है असम के गवर्णर भी है जगदीज मुखी मिजोरम के गवर्णर भी है जगदीज मुखी ठीक है और अगर मिजोराम का बात करें तो मिजोराम अस्थित में कब आया यानि स्टेट रूट का दरजा मिजोराम को कब प्रावत हुआ तो यह हुआ 20 फरवरी 20 फरवरी 20 फरवरी 1987 20 फरवरी 1987 को मिजोराम अस्थित में आया और देखो अगर आपको ये लग रहा है कि जो date में बताता हूँ वो important नहीं है तो आप गलत फिहमी कर रहे हो आपको बहुत सारे date से questions पुछे जाते हैं इसलिए date जो तीन state में बताता हूँ date आप अच्छे से याद रखा करो क्योंकि आपको सारे का याद होने वाला है ने कुछ-कुछ का अगर आपको याद रख या तो वेलेंड गूट क्योंकि एक्जाम में वो आपको काम आएगा बाद में जब मैं फिर से राजपाल पढ़ाऊंगा फिर से मैं एक बार date रिवाइस करवाद हूँगा ताकि आपके दिमाग में थोड़ा बहुत फीड हो जाए वो तो बीस फरविल नियुसो से अतासी को मिजोरम अस्तित में आया था ठीक है और लोगसवा और राजपा सीट करने से पर इसका कैपिटल बता रहता हूँ इसका कैपिटल है ऐजोरम से लोगसवा में मातर एक सीट है और राजपा में भी एक सीट है तो आज का जो लोगसवा राजपा था इसमें सीटों की संक्या बहुत कम है इस तरह से आप जानते भी हो कि जो भी नौर्थ इस्टेट्स हैं वहाँ पर बहुत कम पपुलिशन भी है ठीक है, इसके कारण से आपका जो लोगसवा, राषवा में representative है वो भी कम होते हैं तो आज आपने देखा मनीपूर और मेघाले इन दोनों में लोगसवा में दो-दो seat और मिजोरब में लोगस्वा में एक seat और राषवा में इन तीनों जगह से एक-एक seat ही है ठीक है दिन सारे बातों को आपको याद रखना है चलिए आज जो आपको याद रखना है आपको याद करना है और कमेंट में आंसर करने है वो है उरिसा के वर्थमान मुखवंतरी नागा लेंड के वर्थमान मुखवंतरी और पंजाब के वर्थमान मुखवंतरी कौन है इन तीनों का मुखवंतरी को आपको आज यादर करना है और कमेंट में आंसर भी करने है ठीक है और कल जो मैंने question पुछाता उसका सही answer है निलिना MS क्या नाम है निलिना MS क्या पुछाता मैंने question मैंने question पुछाता Colgate 2.0 सिर्शक वाले लेक ने खोजी पत्रकारिता 2018 के लिए ACJ एवार्ड जीता है तो ये Colgate 2.0 ये किसके दोरा लिखा गया है ये आपको बताना था ये निलिना मेज और आज का आपका question of the day है जो आपको comment में आशर करने है वो ये है कि किस देश के वायू सेना के General Todd Walters को NATO Military Alliance का सरवोच सेन अधिकारी न्यूट किया गया है NATO का सरवोच सेन अधिकारी किसको न्यूट किया गया है ये है Todd Walters को ये किस देश के हैं ये आपको comment में आशर करके बताना है ठीक है तो आज के सेन बज़ता है चलिए कल फिर से मिलते हैं अंगले सेसन में टील देन टेक केर बाबाई